ये वीडियो अगर कोई और क्लास का बच्चा देख रहा होगा तो प्लीज ये वीडियो 9th और 8th स्टैंडर्ड तक पहुंचा दो, कहीं ना कहीं उनकी थोड़ी हेल्प करोगे और मुझे भी थोड़ी सपोर्ट करोगे। तो 9th और 8th स्टैंडर्ड की अगर मैं बात करूं तो देखो दोनों एक ही नाव में सवार है। 8th स्टैंडर्ड वाले बच्चे पिछले सालों तक क्या होता था कि वो 8th स्टैंडर्ड तक पास हो जाते थे, बट अब ऐसा नहीं है। अगर 8th स्टैंडर्ड में आपने कुछ भी गड़बड़ किया तो 8th स्टैंडर्ड में ही आपको रहना पड़ेगा क्योंकि रूल चेंज हो चुका है। और 9th स्टैंडर्ड में तो ज्यादातर फेल होने का प्रोपोर्शन बहुत ज्यादा रहता है। इसके पीछे का सबसे बड़ा रीजन ये है कि ज-, जब स्कूलों को ये लगता है कि कहीं ये बच्चा, ये जो बच्चा 10th में जाके फेल हो जाएगा, उनको कहीं भी शक होता है तो बच्चों को 9th में ही रोक देते हैं, क्योंकि उनको डर है कि अगर ये बच्चा 10th में जाके फेल हो गया तो हमारा जो हमें, हमें बाद में बैनर पे लिखना है ना 100% रिजल्ट, वो हम कैसे लिखेंगे, इसलिए इन बच्चों को वो 9th में बिठा देते हैं। इसलिए 9th में जो फेल होने का परसेंटेज है वो बहुत ज्यादा होता है। तो भाई बोलूं अगर आप 8 और 9th में हैं तो अभी तक आपको जम के सीरियस हो जाना चाहिए। अगर हो सकता है अभी आपने जो यूनिट टेस्ट दिया, यूनिट टेस्ट में आपके अच्छे मार्क्स नहीं आए थे या नहीं हो पाया, तो भी अब ट्राई करोगे तो भी आप एटलीस्ट अच्छा स्कोर भी कर लोगे, आपके परसेंटेज ओवरऑल परसेंट भी बढ़ जाएंगे। क्योंकि फाइनल जो सेमेस्टर जो अक्टूबर नवंबर में जो दिवाली के पहले एग्जाम होने वाला है, उसके पहले जो एग्जाम होने वाला है उसकी भी तैयारी आपने जम के स्टार्ट कर दी ना, तो सब कुछ चेंज हो जाएगा, आपका रैंक चेंज हो जाएगा, आपका परसेंटेज चेंज हो जाएगा, और जो जिस तरह से लोग आपको देखते थे वो नजरिया भी बदल जाएगा। इसलिए बोल रहा हूं उठो एंड पढ़ना स्टार्ट करो, क्योंकि यही सही टाइम है। देखो आप खुद के लिए करना स्टार्ट करो, कोई आप खुद के बारे में सोचो, ये मत सोचो कि आप पेरेंट्स के लिए पढ़ रहे हो, टीचर्स के लिए पढ़ रहे हो, सर के लिए पढ़ रहे हो, खुद के लिए पढ़ रहे हो। एट द लास्ट लॉस होगा, कुछ भी होगा तो आपका ही होने वाला है, क्योंकि आगे जाके देखो पेरेंट्स तो बस पेरेंट्स की आपसे एक उम्मीद बनी हुई रहती है कि अगर आप अच्छा स्कोर करोगे तो कहीं ना कहीं पेरेंट्स को खुशी मिलने वाली है, और ज्यादा उससे ज्यादा कुछ और आप देने वाले नहीं हो। फ्यूचर खराब आपका ही होगा। अगर फ्यूचर आपका खराब हुआ तो समझ लो पेरेंट्स का भी आप खराब ही कर दोगे, क्योंकि जितना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं पेरेंट्स सब आपके ऊपर कर दे रहे हैं। तो अगर आपको पेरेंट्स को सपोर्ट करना है, उनके आंखों में गम के आंसू ना लाके खुशी के आंसू लाने हैं, तो प्लीज दोस्तों आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि जो चीजें बताने जा रहा हूं प्लीज फॉलो करो और पढ़ना स्टार्ट करो। अगर मैं सबसे पहले बात करूं कि आपको रेगुलर स्टडी स्टार्ट कर देनी चाहिए, एटलीस्ट साइंस मैथ ये इसका डेली प्रैक्टिस करना चाहिए दोनों बच्चों को। रात को सोने से पहले, रात को सोने से पहले अगर जो बच्चा रात को सोने से पहले जब उसको नींद आ रहा है और नींद आने के टाइम वो मैथ देखो, जब नींद आता है ना तो स्टार्टिंग का जो नींद आने के टाइम का आधा घंटा ना, अगर उसको आपने कंट्रोल कर लिया ना, रोक लिया ना, तो सच बोल रहा हूं अपने नींद पे आप कंट्रोल पा जाओगे, अपने बॉडी पे आप कंट्रोल पा जाओगे। अपनी बॉडी पे आप अगर अपने कंट्रोल नहीं कर पाए ना तो लाइफ में आप, आप कुछ भी करते रह जाओगे। अपने आप पे कंट्रोल हमें आना चाहिए, तो थोड़ा आपको जागना स्टार्ट करना चाहिए। मैं बहुत ये नहीं बोल रहा कि 2-3 बजे तक जागो, एटलीस्ट 11 11:30। देखो आप मोबाइल यूज करते रहते हो तो जागते रहते हो, क्योंकि तब आप अपने पे कंट्रोल कर लेते हो, और जब पढ़ने जाते हो तो आपको नींद आता है। यही तो गड़बड़ है, यही गलती है। देखो 8 और 9 में हो तो अपने आप को आप ढालना स्टार्ट करो, क्योंकि आपको आगे जाके बोर्ड एग्जाम देना है, और बोर्ड एग्जाम देना तो सिंपल सी बात है कि आपको रात रात को जाग जाके तो आप बैठ बैठ के बहुत अच्छे से स्टडी करनी है, बहुत अच्छे से पढ़ाई करनी है। इसीलिए अपने रूटीन में ये चीजें ऐड करो कि देखो जो होमवर्क मिला है, स्कूल का होमवर्क जो मिला है, ये सभी जो चीजें मिले उसको उसको काउंट मत किया करो अपने स्टडी के टाइम में, वो तो आपको करना ही पड़ेगा। स्टडी के टाइम में जो आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो ना उसको काउंट किया करो। तो इसीलिए मैथ की प्रैक्टिस के लिए रात का टाइम जो बच्चा निकालता है और डेली प्रैक्टिस करता है वो टॉप कर डालता है मैथ में। साइंस में डेली जो क्वेश्चंस मिल रहे हैं, आज टीचर जो दे रहे हैं आज के आज आप कंप्लीट कर रहे हो, तो वो बच्चा साइंस में भी टॉप कर डालता है। वो बच्चा टॉप कभी नहीं करता कि एग्जाम में जाके एक दिन पहले पढ़ रहा है, तो उसमें रेयरली कोई ऐसा होता है जो अलग ही होता है, वो कभी कभार स्कोर कर लेता है। पर अगर आपको कंटिन्यू हमेशा इमेज अपना कंटिन्यू बरकरार रखना है, बना के रखना है, तो भाई आपको क्या करना पड़ेगा, डेली डेली बैठ के अपना टीचर ने दो टॉपिक पढ़ा है, देखो एग्जाम के पहले जो करता है ना वो गधा वर्क कर रहा है, आप स्मार्ट वर्क करो। स्मार्ट वर्क करने वाला बंदा डेली, टीचर ने आज दो क्वेश्चन पढ़ा है, आज के आज, आज के आज, अभी के अभी कंप्लीट करता है। तो साइंस और मैथ डेली होना चाहिए। हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी के लिए एटलीस्ट थर्टी मिनट्स आपको निकालना चाहिए, थर्टी मिनट्स आपका होना चाहिए। एसएसटी के लिए आपके पास थर्टी मिनट्स होना चाहिए कि डेली जो क्वेश्चंस टीचर दे रहे हैं उन क्वेश्चंस को लर्न करो। अब देखो एट और नाइन पे बहुत सारे स्कूलों में ऐसा है कि जो टीचर जो क्वेश्चंस देती है वही क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं और क्वेश्चंस दिखाई देते हैं, और जिनमें कहा स्कूलों में पेपर नहीं बनता, बाहर से आता है, तो उन बच्चों को यही सजेशन दूंगा कि टेक्सचुअल जितने क्वेश्चंस हैं उतना आप पढ़ लो। मैथ के अंदर, मैथ के अंदर जितने क्वेश्चंस आपको दिया हुआ, प्रॉब्लम सेट नहीं करोगे तो भी चलेगा, पूरे के पूरे क्वेश्चन एक्सरसाइज के कर डालो, देखो आप टॉप कर डालोगे। और यही करते थे हम लोग भी, और ऐसे ही टॉप करते थे हम लोग। जितने क्वेश्चंस दिए थे सभी क्वेश्चंस की हम प्रैक्टिस कर लेते थे, प्रॉब्लम सेट नहीं करते थे, और वो क्वेश्चन अगर ऑप्शन में भी आ जाता था फिर भी हमारा हो जाता था, फिर भी हमारा बहुत अच्छे से हो जाता था। हाँ, अगर आपका हो जाता, जैसे हमारा हो जाता तो हम एक्स्ट्रा क्वेश्चन प्रैक्टिस करते थे, बट अगर आपका यही नहीं हो पा रहा तो उसके पीछे क्यों भाग रहे हो? तो पहले अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट करो, पहले एक्सरसाइज के जितने क्वेश्चंस दिए उन क्वेश्चंस को करो। देखो एग्जाम में हंड्रेड एंड वन परसेंट बोल रहा हूं, वही सेम टू सेम क्वेश्चन आपको एग्जाम में दिखाएंगे, इवन नंबर भी सेम दिखाई देगा आपको। और अगर मैं लैंग्वेजेस की बात करूं तो लैंग्वेजेस में ज्यादा फोकस आपको पैराग्राफ, जितना आप जो आपके पास नवनीत का डाइजेस्ट हो जो भी हो, उसमें जो पैराग्राफ दिया है उसको रीड करके नीचे जो क्वेश्चंस दिए उन क्वेश्चंस को आप आंसर दे पा रहे हो, सॉल्व कर पा रहे हो, नहीं दे पा रहे हो तो उसको लिख लिख के प्रैक्टिस करना स्टार्ट करो। बहुत सारे टॉपर बच्चे भी, अच्छा खासा स्कोर आने वाले बच्चे, वो इसी तरह से लैंग्वेजेस की प्रैक्टिस करते हैं। वो क्या करते हैं, जो क्वेश्चंस उनके दिमाग में बन रहा है उन्होंने क्वेश्चन पढ़ा और बाद में लिखते हैं, वो लिख के चेक करते हैं कि उनमें क्या क्या मिस्टेक हो रहा है, फिर खुद से चेक करते हैं, जो गड़बड़ होता है फिर उसको बार बार लिखते हैं, उन शब्दों को बार बार याद करते हैं, तभी लैंग्वेजेस में बहुत अच्छा स्कोर होता है। आपको लैंग्वेजेस में अच्छा स्कोर करने के लिए राइटिंग स्किल और ग्रामर पे बहुत फोकस करना पड़ेगा, और राइटिंग स्किल एंड ग्रामर बस सर्च करोगे ना, अपने इस चैनल पे ए टू जेड सभी कुछ पड़ा हुआ है और आपको आराम से मिल जाएगा। और बुक्स, बुक्स कौन सा यूज करो, बुक्स आप अपना जो टेक्स्ट बुक दिया है उसके अलावा कुछ यूज करने की जरूरत नहीं है।
हाँ, जिन बच्चों, जो बच्चे अपने से क्वेश्चन फ्रेम नहीं कर पा रहे वो नवनीत का डाइजेस्ट यूज कर सकते हैं। कोई इतना, कोई ये कोई टेंशन नहीं है भाई। बहुत सारे बच्चों को क्वेश्चन फ्रेम करने नहीं आता, उनको आंसर तो आता है, आंसर तो लर्न कर लेते हैं, बट उनको ये नहीं पता रहता कि इसके किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। तो किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं ये समझने के लिए उनको क्या करना पड़ेगा, वो यूज कर सकते हैं। कोई गलत बात नहीं है, समझ में आया, कोई गलत बात नहीं है, क्योंकि बच्चे बस अभी रीड करते हैं, आंसर लर्न करते हैं, पर क्वेश्चन कैसे कैसे टाइप पे पूछे जाते हैं वो उनको नहीं पता रहता। वो समझने के लिए वो उनको चाहिए, समझ में। और मैथ में नहीं, मैथ के लिए कोई जरूरत नहीं है, मैथ में टीचर प्रैक्टिस करवा रही हो जा रही है, उसमें जैसा क्वेश्चन रहता है वैसे क्वेश्चंस आते हैं। पर ऑलरेडी अगर मैं तो क्या करता था, मैं साइंस के पूरे बुक को पढ़ता था, उसमें मुझे समझ में आ जाता था कैसे क्वेश्चंस आते हैं। बट बहुत सारे बच्चे रहते हैं जिनको नहीं समझ में आता, उनको आंसर उनको आंसर लर्न हो जाता है, बट ये नहीं पता रहता है कि ये कैसे कैसे टाइप के क्वेश्चन इस आंसर के आ सकते हैं। उसको समझने के लिए आप यूज कर सकते हो। इसके बाद गाइस नोट्स की अगर बात करोगे, अगर आपका सपोर्ट और प्यार रहा तो जीटी आप सभी के लिए सिंपल नोट्स, सिंपल लैंग्वेज में आपको नोट्स प्रोवाइड कर देगा, जिससे आप आराम से कम टाइम में बहुत अच्छी स्टडी कर सकते हो। जैसे हम टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए, इंजीनियरिंग वाले बच्चों के लिए, डिप्लोमा वाले बच्चों के लिए प्रोवाइड करते हैं, वैसे हम आप लोगों के लिए भी कर देंगे। तो ये वीडियो जितना हो सके अपने ग्रुप में शेयर करो, लोगों तक पहुंचाओ, लोगों तक बताओ, जिससे हमें भी सपोर्ट मिलना स्टार्ट हो और हम भी आपको जैसे बाकी बच्चों को सपोर्ट करते हैं वैसे सपोर्ट करना स्टार्ट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।